Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान वुमेन के बीच जो अगला T twenty women's world cup का मैच खेला जाएगा इसके बारे में। आप सभी को पता है कि ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और हाई पॉसिबिलिटी है कि वो जीतेंगे भी और एक तरफा जीतेंगे। अब इस मैच में अगर आपको विनिंग करनी है ना तो आपको सबसे पहला पॉइंट आपकी फैंटेसी जो टीम आप बनाओगे उसमें क्या करोगे, आपको ऑस्ट्रेलिया के फेवर में टीम बनानी है। चाहे आप कुछ भी करो, ऑस्ट्रेलिया अगर बैटिंग करे, देखिए ऑस्ट्रेलिया के फेवर में तो आप टीम यकीनन बनाओगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया अगर बैटिंग करती है तो टीम पूरी चेंज होगी, ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बॉलिंग करती है तो पूरी टीम चेंज होगी। आपको सिर्फ टॉस के बेस पे चीज़ों को समझना है और आप लोग आराम से विन करोगे। एक छोटा सा प्रॉब्लम आपको बैटिंग सेक्शन में ज़रूर आएगा पिक करने में कि एलिसा पेरी के साथ जाया जाए या ताहिला मैग्राथ के साथ, क्योंकि मैग्राथ आपको पता होगा पिछले मैच में बॉलिंग करी थी। अब अगर वो इस मैच में भी बॉलिंग कर जाती है तो मैग्राथ एलिसा पेरी से कहीं ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगी, लेकिन अगर नहीं करती है तो वो जो कहते हैं ना वेस्ट पिक फालतू प्लेयर, उसमें आ जाएगी और वहाँ आपको दिक्कत आ जाएगी। तो आपको इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा लंबा ये वीडियो ना हो और जितना भी हो ना आप कोशिश करना कि पूरा वीडियो देखो, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको समझा दूंगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बाकी उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि इस मैच की फाइनल जो टीम होगी जिसके साथ मैं खेलता हूं, जिस जो आपको रोज़ाना शेयर भी करता हूं, वो आपको यहीं पे मिलने वाली है। Final team, final batting order और फाइनल पिच रिपोर्ट। देखिए पिच रिपोर्ट में तो कोई चेंजेस होंगे नहीं, जो मैं यहाँ पे बताऊंगा ना मोस्टली सेम चीज़ आपको देखने को मिलेगी। बाकी अगर मान लो ऑस्ट्रेलिया की टीम ऐसी टीम है जो बैटिंग ऑर्डर में मे भी चेंजेस कर दे, तो अगर वो चेंज होते हैं तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा और फाइनल टीम भी। ठीक है, ज्वाइन करने के दो तरीके हैं, पहला है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक और दूसरा है कमेंट बॉक्स में लिंक। तो जहां से भी आपका मन करता हो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। सबसे पहले हम कॉमन चीज़ की तरफ चलते हैं कि यार लोगों ने क्या टीम बना रखी है, ठीक है, फिर हमें अपने हिसाब से जो चेंजेस करने होंगे ना वो मैं बता दूंगा। तो पहले कॉमन टीम देख रहे हैं, यानी कि वो टीम जो हाई सेलेक्टेड टीम है, ठीक है। तो विकेट कीपिंग में ज़्यादातर लोगों ने पिक किया हुआ है बेथ मुनी को और एलिसा हेली को भी। वैसे मुनीबा अली भी 28% है, लेकिन मुनीबा को बहुत कम लोग लेके आएंगे, तो आप अभी के लिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि लोग नहीं लेंगे। बैटिंग सेक्शन में आप आओगे, अब देखिए बैटिंग सेक्शन में वैसे सिलेक्शन तो 92% एलिसा पेरी का है, लेकिन कुछ लोग ताहिला के साथ भी आएंगे। अब मैं आपको बताऊंगा आपको लेना या नहीं लेना। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन में निदा दार, गार्डनर, वहरम, उसके बाद फातिमा सना, एनाबेल सुथरलैंड और ओमिमा सोहेल। बॉलिंग में मेगन शूट, सादिया इकबाल, ठीक है। कुछ लोग हो सकता है सोफी मोलिनिक्स के साथ चले जाए या ऐसा भी लोग कर सकते हैं हैली, क्योंकि 56 है और सॉरी 50 और ये 76 है। देखिए फिलहाल लोगों ने ये टीम बना रखी है। और अगर अपन कैप्टन वाइस कैप्टन भी इंक्लूड कर लेते हैं तो कैप्टन फिलहाल दुनिया की जो बनी हुई है वो मेगन शूट है और वाइस कैप्टन दुनिया की जो बनी हुई है वो गार्डनर है और उसके अलावा और भी प्लेयर है, लेकिन गार्डनर और उसके अलावा यहाँ पे मोलिन्यू है। लेकिन गार्डनर क्या क्या 21% लोगों की कप्तान भी है, तो ये फिलहाल के लिए अभी आप स्क्रीन पे मेरी जो वीडियो देख रहे हो ना, उसमें आपको ये टीम नजर आ रही होगी और ये जो टीम है ना, इसको मैं कह सकता हूँ ये डिफॉल्ट जो टीम होती है वो वाली टीम है, ठीक है, डिफॉल्ट टीम या सिलेक्शन बेस की टीम। अब आपको अगर विन करना है ना तो सबसे पहला आपका टारगेट होगा इस टीम को हराना, ठीक है, इस टीम को हराना ये पहला टारगेट होगा। अब इस टीम को हराने के लिए दूसरी चीज आपको जो ध्यान रखनी है वो टॉस की ध्यान रखनी है। पहला टारगेट तो है ही डेफिनेटली इसको हराना ही है हमें, और दूसरा चीज हमें ध्यान रखना है टॉस का, क्योंकि टॉस के हिसाब से ही टीम बनेगी तब जाके आप इस टीम को बीट कर पाओगे। तो मेन फोकस हमारा कहाँ पे हो गया, ये टीम बीट करना और टॉस के अकॉर्डिंग टीम बनाना, ठीक है। तो वीडियो लंबी हो, नहीं होगी, आप बेफिक्र रहना, जितनी भी हो बस आप देख लेना वीडियो को। तो कर देते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, आ, सबसे पहले देखिए जिन लोगों ने REAL11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया है ना, वो डाउनलोड कर लेना। डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को लिंक दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए आपको एक तो गेम्स वगैरह मिलेंगे जो आपको मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस में बता चुका हूँ। G S T T D S यहाँ पे नहीं है। एक और फीचर है यहाँ पे एम वी पी का, जो प्ले करके भी एक अच्छा खासा अर्निंग आप लोग कर सकते हो। उसके अलावा ट्रेडिंग भी है, ट्रेडिंग करके भी एक अच्छा खासा अमाउंट आप अर्न कर सकते हो। जैसे हमें पता है कि ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है वो इस मैच में विन करेगी। बस दिक्कत ये है ना कि इनमें जो है ना, जब पता होता है कि यार ये विन करेगी तो अमाउंट उतना मिलता नहीं है। अब यहाँ पे 90.5 पे अमाउंट मिल रहा है, जो कि मन भी नहीं करता है ऐसे बैट्स प्ले करने का। तो बाकी और ट्रेड्स है जिनको आप चाहो तो प्ले कर सकते हो, ठीक है। बाकी अब हम बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में। देखिए वीडियो को लाइक उम्मीद करता हूं आप लोगों ने कर दिया होगा। 1000 लाइक्स का टारगेट अपन रखते हैं इस वीडियो में, तो वो जो भी लोग वीडियो को देख रहे हैं वो लाइक जरूर कर देना, और जो भी आपके क्वेश्चन है वो आप कमेंट में पूछ सकते हो। 7:30 पे मैच स्टार्ट होगा, दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पे मैच खेला जाएगा, बारिश के कोई चांस है नहीं। अब यहाँ पे जो पिछला मैच खेला गया था ना, वो इंडिया और श्रीलंका वुमेन का था, और यहाँ पे ये इस, इस मैच की बात कर रहा हूँ मैं। इंडिया ने बहुत ही कमाल की बैटिंग करी थी। शेफाली अगर आप देखोगे उन्होंने भी अच्छा स्कोर किया, हरमन ने भी, मंदाना ने भी, जेमिमा भी और रीचा ने भी, सबने मतलब जिनकी बैटिंग आई वो अच्छा स्कोर किए। यही चीज़ है ना आपको ऑस्ट्रेलिया भी नजर आती हुई दिख जाएगी। ऑस्ट्रेलिया देखिए जब भी कोई स्ट्रॉन्ग टीम होती है ना, अगर वो टीम बैटिंग करती है ना तो चाहे कितना भी बॉलिंग विकेट क्यों ना हो वो अच्छा स्कोर कर ही देती है। और कोई भी टीम जब स्ट्रॉन्ग टीम पहले बॉलिंग कर रही होती है और कमजोर टीम बैटिंग कर रही होती है तो बैटिंग विकेट पे भी है ना वो ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाती है। तो डेफिनेटली ये सेम चीज़ इस मैच में आपको देखने को मिलेगी। अगर ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग करी तो मैं हालांकि एक सौ बहत्तर के समथिंग तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं स्कोर, 150 से लेके 165 के समथिंग स्कोर आपको देखने को मिलेगा अगर ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग करी तो। अब मुझे एक बात बताइए, अगर ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग करी 150 160 बनाएगी तो ऑब्वियस सी बात है आपको उस हिसाब से टीम बनानी होगी। मान लो ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग नहीं करके बॉलिंग कर ली, अब उस कंडीशन में पाकिस्तान क्योंकि उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है तो आपको मोस्टली 80 या 90 रन पे पाकिस्तान की टीम ऑल आउट होती हुई नजर आ जाएगी।
अस्सी या नब्बे रन पे। अब यहाँ पे टीम अलग बनेगी, तो दोनों कंडीशंस की टीम अलग बनने वाली है, ठीक है। पिच रिपोर्ट का सीन इतना सा है, यहाँ पे ये ध्यान रख लो, अगर ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग करी इतना स्कोर एक्सपेक्टेड है, और बॉलिंग करी तो इतना स्कोर एक्सपेक्टेड है, ठीक है। बात करें यहाँ से प्लेइंग इलेवन की, तो सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान की टीम की, जो थोड़ी सी कमजोर टीम है, मतलब थोड़ी नहीं लगभग कमजोर ही है और हारेगी ये टीम लगभग कंफर्म है। देखिए गुल फिरोजा और मुनीबा अली दोनों प्लेयर यहाँ से आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन आएंगे सिदरा अमीन, उसके बाद ओमीमा सोहेल, निदा दार, आलिया रियाज, फातिमा सना, तुबा हसन, सैयद आरूब शाह, नशरा सांधू के साथ साथ सादिया इकबाल। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है और ये जो लाइनअप है ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। देखिए अगर आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाहते हो ना तो आप लोग ट्राई करना, मतलब मैं तो ये कहूँगा कि सबसे पहले ये मैच क्या है, थोड़ा रिस्की मैच है। अगर ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करेगी ना तब भी ये मैच रिस्की है, और अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगी तब तो और भी ज़्यादा रिस्की है। तो कोशिश आप ये करना इस मैच में आप लोग जो इन्वेस्टमेंट करोगे वो या तो लेस करना या आप लोग मीडियम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मैं अगर अपनी बात करूं, आप देखते होंगे मैं मोस्ट ऑफ द मैचेस में हाई इन्वेस्टमेंट करता हूं, ठीक है, लेकिन इस मैच में मेरा पर्सनली इन्वेस्टमेंट लेस रहने वाला है, मैं लो इन्वेस्टमेंट इस मैच में करने वाला हूं, तो ध्यान रखना, ठीक है। चाहे बैटिंग आई किसी भी टीम की, चाहे बॉलिंग आए, मैं आपको जो चीज़ करता हूं वो पहले बता देता हूं, ठीक है। अब ये लाइनअप हो गई। अब इनकी तरफ से अगर हम बात करें सबसे पहले इनके मेन मेन प्लेयर की कौन कौन से प्लेयर यहाँ से इंपॉर्टेंट है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयरों में निदा दार का पहले नंबर पे नाम आएगा, फातिमा सना का दूसरे नंबर पे नाम आएगा, ओमीमा सोहेल का तीसरे नंबर पे और चौथे नंबर पे नाम आएगा सादिया इकबाल का। ये चारों प्लेयर ऐसे प्लेयर हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और चारों की खासियत क्या है, ये आपको बैटिंग भी देंगे और ये आपको बॉलिंग भी देंगे, तो इंपॉर्टेंट है। सादिया इकबाल हालांकि बहुत नीचे बैटिंग करेगी, तो सादिया से आप बैटिंग की एक्सपेक्टेशन मत करना, लेकिन अभी ये बॉलिंग से इतनी अच्छी फॉर्म में है ना कि चाहे सामने कितनी भी अच्छी टीम क्यों ना हो ये विकेट्स निकाल रही है, तो अच्छी फॉर्म की वजह से इंपॉर्टेंट बन जाएगी। तो चार प्लेयर यहाँ से मस्ट नीडेड प्लेयर में आते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके अलावा बात करें यहाँ से बेंच के प्लेयरों की, तो बेंच के प्लेयरों में आपको ये चार प्लेयर नजर आएंगे और हाई चांसेज ये बेंच में रहेंगे। देखिए सादिया इकबाल मोस्ट लाइकली या तो नीदा दार के साथ पावर प्ले में बॉलिंग करेगी। मैं नीदा दार से इसलिए पावर प्ले में बॉलिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि जो बेट मुनी है ना वो आपको पता होगा लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, और जो नीदा दार है वो एक ऑफ स्पिनर है। तो लेफ्ट हैंडेड प्लेयर के आगे ऑफ स्पिनर हर टीम लगाती है स्टार्टिंग से ही, ताकि वो ज़्यादा स्कोर ना कर पाए। तो नीदा दार के इसीलिए चांस बनते हैं कि वो मोस्टली बॉलिंग के लिए पावर प्ले में आ सकती है। और उस अगर नहीं आती है कि मान लो वो स्ट्रेटजी के साथ ये लोग नहीं जाते हैं, तो फातिमा सना और सादिया इकबाल आपको पावर प्ले में बॉलिंग करती हुई नजर आएंगी। बात करी जाए डेथ ओवर्स की, तो निदा दार, फातिमा सना, इनके लगभग डेथ ओवर कंफर्म है। देखिए नशरा सांधू का फिक्स नहीं होता है कि वो डेथ में आएगी नहीं आएगी, हालांकि आती है वो डेथ ओवर्स में, लेकिन अभी रिसेंट के मैचेस में आपने देखा होगा कि नशरा सांधू के लोग पहले ही ओवर कंप्लीट करवा देते हैं, ठीक है। तो डेथ में लगभग फिक्स प्लेयर एक ही है और वो है फातिमा सना। निदा दार का भी मैं कंफर्म नहीं बोलूँगा और ना ही नशरा सांधू का। एक फिक्स प्लेयर है वो है फातिमा सना। बात करें यहाँ से हम लोग आ, बाकी के प्लेयरों के स्टेट्स की, अब प्लेयर स्टेट्स के बारे में हम बात कर लेते हैं कि इनके जब मैचेस होते हैं अगेंस्ट क्या नाम है ऑस्ट्रेलिया, तो इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। देखिए सबसे पहले नाम आएगा गुल फिरोज़ा का। गुल फिरोज़ा देखिए मैं आपको बोलूँगा स्मॉल लीग में तो उतनी खास प्लेयर मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा, लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह या मिनी जीएल वगैरह प्ले करते हो तो आप इनको ज़रूर टीम में इंक्लूड करके चलना, ठीक है। स्मॉल लीग में इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये बैटिंग विकेट नहीं है और सामने वाली टीम काफ़ी अच्छी टीम है। मुनीबा अली की बात करी जाए, मुनीबा अली एक बहुत अच्छी प्लेयर है और ये मैं आपको कह सकता हूँ एक बार के लिए अगर गुल फिरोज़ा को ले रहे हो तो उससे कहीं ज़्यादा मुनीबा बेहतर होगी। मुनीबा के पास सबसे अच्छी बात क्या है, विकेट कीपिंग का बैकअप भी रहेगा और साथ ही मुनीबा एक ऐसी प्लेयर है जो विकेट नहीं फेंकती है। मैं कह सकता हूँ इसको आप ले सकते हो, ये ड्रॉप करने वालों में से नहीं है, बस थोड़ी सी ऑस्ट्रेलिया के स्ट्रॉन्ग ज़्यादा है इसलिए मैं प्रेफर नहीं कर रहा हूँ, वरना डेफिनेटली ये प्लेयर मैं अपनी टीम में लेता, बट अभी के लिए नहीं लूँगा। सिदरा अमीन भी उतनी खास स्मॉल लीग के लिए नहीं बनेगी। ओमीमा सोहेल इंपॉर्टेंट बनने वाली है क्योंकि बॉलिंग भी कंफर्म करेगी और बैटिंग तो है ही, बैटिंग से ज़्यादा बॉलिंग इंपॉर्टेंट होगी इनकी, ठीक है, क्योंकि स्लो विकेट है और सामने लेफ्टी दो तो फोबे लिचफील्ड में आ गई एक तो, और एक आ गई यहाँ पे बेथ मुनी, ठीक है। बाकी उसके अलावा ये बाकी के प्लेयरों में देखिए नीदा दार है। नीदा दार मैंने आपको बता ही दिया है कि मस्ट नीडेड प्लेयर है, चाहे टीम पहले बैटिंग करे और चाहे टीम पहले बॉलिंग करे, आपको नीदा दार को टीम में कंफर्म इंक्लूड करना है। उसके बाद आएंगे यहाँ पे आपकी तूबा हसन, देन उनके बाद आएंगे फातिमा सना। फातिमा सना बहुत ही शानदार फॉर्म के अंदर है, डेफिनेटली टीम में इंक्लूड करनी है। आलिया रियाज बहुत ही नीचे बैटिंग कर रही है और मतलब इतने नीचे बैटिंग करने का सेंस कोई बनता नहीं है, और मैं हालांकि लेता इस प्लेयर को लेकिन अब नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि बहुत ही नीचे बैटिंग और बॉलिंग ये करवा नहीं रही है। सैयद आरूब शाह को ग्रैंड लीग वगैरह अगर आप प्ले करते हो तो ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में इनका भी कोई काम नहीं बनता है। उसके बाद बाकी के तीन प्लेयरों में, दो प्लेयरों में एक नशरा सांधू है और एक सादिया इकबाल है। देखिए नशरा सांधू को मैं थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट बोलूँगा अगर ये टीम पहले बैटिंग बॉलिंग करती है तो, क्योंकि कभी कभी डेथ में आती है, अगर बैटिंग करती है तो मैं उतना इंपॉर्टेंट नहीं बोलूँगा। सादिया इकबाल दोनों कंडीशंस में इंपॉर्टेंट है उनकी फॉर्म की वजह से, और इन्होंने विकेट्स भी निकाले ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जो मैचेस इन्होंने प्ले करे हैं, तीन मैच उसमें दो विकेट है और नशरा सांधू ने दो में तीन विकेट निकाले हैं। अब बात करें यहाँ से बेंच की, तो ये बेंच के प्लेयर है। स्कोर कार्ड देख लो, लास्ट मैच में फातिमा सना ने दो विकेट लिए, सादिया इकबाल ने एक विकेट लिया और ओमीमा सोहेल ने भी एक विकेट लिया। और बॉलिंग के अलावा बैटिंग में सबसे ज़्यादा स्कोर निदा दार और सैयद आरूब शाह का था, और ये मैच इनका इंडिया के अगेंस्ट था जो कि ये लोग हार के आ रहे हैं। इस वाले मैच की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे ये जो टीम का सबसे ज़्यादा स्कोर था वो फातिमा सना ने किया, और बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो सादिया ने तीन विकेट निकाले, निदा दार विकेटलेस, ओमीमा दो विकेट और नशरा सांधू ने भी दो विकेट। अब बात करते हैं REAL11 के बारे में। देखिए अगर आपने डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को लिंक दिया हुआ है तो वहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। सेकंड टीम आपकी रहेगी ऑस्ट्रेलिया की टीम जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और लगभग लगभग क्या मतलब आपको पता है, मुझे पता है ये जीत ही जाएगी। हाई से हाई चांसेस है कि जीतेगी नहीं बल्कि बड़े आसानी से जीतेगी। तो बेथ मूनी और एलिसा हेली ये दोनों प्लेयर आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन आएंगे एलिसा पेरी। अब देखिए चौथे नंबर पे इनका फिक्स नहीं कह सकते हैं कि कौन बैटिंग करेगी, क्योंकि देखिए चौथे नंबर पे है ना, आपको बता दूं गार्डनर जो है ना वो भी आती है बैटिंग करने के लिए, लेकिन लास्ट मैच में इन लोगों ने ना फोबे लिचफील्ड को भेजा था, तो मे भी फोबे लिचफील्ड आ जाए, लेकिन चांसेस थोड़े से जो है ना गार्डनर के ज़्यादा है, लेकिन आ सकती है, कोई वो दिक्कत नहीं है। फिर ग्रास हैरिस है और ग्रास हैरिस ऊपर भी कभी भी बैटिंग कर सकती है क्योंकि वो हिटिंग का काम करती है। उनके बाद आएंगे यहाँ पे वेहरम, उसके बाद ताहिला मैकग्राथ, एनाबेल सुथरलैंड, सोफी मोलिन्यू और मेगन शूट। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वैसे तो ये पूरी टीम ही इंपॉर्टेंट है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, सारे प्लेयर बेहतरीन लेवल के प्लेयर हैं। जो सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली प्लेयर इस मैच में कोई होगी ना, वो ताहिला मैकग्राथ और एलिसा पेरी में होने वाली है। आपको बहुत कन्फ्यूजन होगी कि यार किसको लिया जाए किसको ड्रॉप किया जाए, क्योंकि ताहिला ने पिछले मैच में बॉलिंग करके दिक्कत खड़ी कर दी है कि अगर ये पिछले मैच में बॉलिंग नहीं करती तो इसको कोई नहीं लेके आता। हाई इन्वेस्टर्स इस मैच में इसको ट्राई करेंगे। मैं खुद इस, इस इन दोनों की कन्फ्यूजन की वजह से ना इस मैच में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ, वरना डेफिनेटली मैं हाई इन्वेस्टमेंट करता। अब देखिए एलिसा पेरी इंपॉर्टेंट है, उसमें मुझे पता है, लेकिन अगर मैकग्राथ बॉलिंग करती तो पेरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगी वो, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत है। बाकी उसके अलावा इनके पावर प्ले और डेथ ओवर्स की बात करें तो मेगन शूट और सोफी मोलिन्यू इनकी तरफ से पावर प्ले में बॉलिंग करेंगी और लगभग कंफर्म है इनका। तो डेथ ओवर्स की अगर बात करें तो डेथ ओवर्स में सुथरलैंड, वेहरम और मेगन शूट, ये भी इनका लगभग कंफर्म है कि यही डेथ ओवर्स में भी बॉलिंग करने वाली प्लेयर होंगी, ठीक है। बात करें यहाँ से प्लेयरों के स्टेट्स की, स्टेट्स से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा मैं आपको इनका स्कोर कार्ड दिखा दूँ। वैसे स्टेट्स आप देख सकते हो, ठीक है, लेकिन कोई सेंस बनता नहीं है स्टेट्स का, आप देख सकते हो फिर भी। प्लेयरों के स्टेट्स का सेंस तब बनता है जब दोनों बराबर लेवल की टीमें हो। जब बराबर लेवल की टीमें हो तो स्टेट्स ज़रूरी भी बनते हैं। अभी हमें पता है कि ऑस्ट्रेलिया आराम से जीतेगी, एक तरफा जीतेगी, इसलिए स्टेट्स का कोई सेंस नहीं बनता है। मैं आपको स्कोर कार्ड की तरफ लेके चलता हूँ जो पिछला मैच इनका हुआ था। देखिए सबसे ज़्यादा स्कोर यहाँ पे पिछले मैच में किया था बेथ मूनी और एलिसा पेरी ने। और बॉलिंग की अगर बात करी जाए, सुथरलैंड तीन विकेट, मोलिन्यू दो विकेट और वहीं पे मेगन शूट ने तीन विकेट निकाले थे, ठीक है। और बाकी उसके अलावा देखिए गार्डनर ही विकेट लेस थी, बाकी सबको विकेट मिले थे, सबने लिए थे, मिले नहीं थे, सबने लिए थे विकेट। ताहिला की बॉलिंग करने का सेंस बनता नहीं था, लेकिन इनको पता था कि हम लोग जीतेंगे, आराम से जीतेंगे, तो इन लोगों ने चांस लिया और बॉलिंग करी उसने। ये सेकंड लास्ट मैच है, इसमें भी बेथ मूनी ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया और बॉलिंग में विकेट लेस थी सुथरलैंड और डार्सी ब्राउन। अब बात करते हैं एक बार फिर से REAL11 की। डाउनलोड अगर आपने नहीं किया है तो डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन के लिंक से। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, तो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी तक मैंने आपको जो चीज़ें समझाई वो डेटा था प्लेयरों का कि कौन कितना इंपॉर्टेंट है, प्लेयरों का स्टेट्स क्या है, कौन आ, कितने ओवर बॉलिंग करेगी, स्कोर कार्ड में आपने देख लिया होगा। ताइला का मैं आपको बता ही चुका हूँ।
आप कॉम्बिनेशन सेटअप करते हैं कि जब पहले बॉलिंग करती है ऑस्ट्रेलिया तो कौन सी टीम हमें लगानी है और बैटिंग करती है तो कौन सी टीम हमें यूज करनी है, ठीक है। बाकी फाइनल टेलीग्राम पे ही आएगी, ये आपको मैं पहले ही क्लियर कर दूँ। ज्वाइन कर लेना डिस्क्रिप्शन के लिंक से, और वीडियो को लाइक भी कर देना नहीं किया है तो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना नहीं किया है तो, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम क्लियर करते हैं ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग अगर आती है, क्योंकि अगर ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करेगी तो टीम बनाने में थोड़ी सी आसानी होगी। अगर ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करती है तो मेरी टीम में क्या क्या चेंजेस होंगे। देखिए ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग पे जो मैं चेंज करूंगा ना, इस टीम में अगर मैं कोई चेंज करूंगा तो वो दो चेंज होंगे। सबसे पहले मैं सादिया इकबाल को ड्रॉप करके लेने वाला हूं एलिसा हेली को। अगर आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन हेली को मैं क्यों ले रहा हूं आपको बता देता हूं। एलिसा हेली इस टीम से करेंगी विकेट कीपिंग, और आपको पता होगा कि विकेट कीपिंग करेंगी तो जो एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे, कैच है, स्टंपिंग, रन आउट, ये पॉइंट कहाँ पे आएंगे, या इन्हीं के पास आने वाले, ठीक है। बैट मुनी तो वैसे हाई सेलेक्टेड है, मुनी के अलावा हेली पे ही लोग रिस्क लेंगे, और मैंने भी रिस्क लिया है, लेके लिया है मैंने रिस्क, तो मैं ले रहा हूँ और बहुत अच्छे तरीके से मुझे पता है मैं क्यों ले रहा हूँ। विकेट कीपिंग का बैकअप होगा, और ऑस्ट्रेलिया अगर मान लो इस टीम को ज़्यादा स्कोर नहीं करने देती है तो ये तो ओपन करेगी, ठीक है, और ओपनर प्लेयर वैसे इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तो मेरी टीम में ये चेंज होगा जो मैंने आपको बता दिया है, और दूसरा मेरी टीम में जो चेंज होगा ना वो रहने वाला है वाइस कप्तान का। कैप्टन मेरी बिल्कुल परफेक्ट है, मैं मेगन शूट के साथ ही जाऊंगा। फर्स्ट अगर बॉलिंग करती है ना ऑस्ट्रेलिया, कंफर्म मेरी यही वीसी क्या नाम है कैप्टन रहेगी। वाइस कैप्टन के ऊपर डिपेंड, वाइस कैप्टन की अगर बात करें कि मैं किसके साथ एज ए वीसी जाऊंगा तो शोफी मोलिन्यू के साथ मैं वीसी जाने वाला हूँ। जो मेरी टीम अभी बनाई थी ना वही टीम है, सिर्फ दो चेंज किए, एक तो वाइस कप्तान का चेंज किया है मैंने और एक मैंने सादिया इकबाल का चेंज किया है। और जो अभी टीम है ये परफेक्ट टीम है, इसमें कोई फॉल्ट नहीं है, ठीक है। अगर आप चाहो सादिया इकबाल को लेना, हेली की जगह आप ले सकते हो, मैं आपको मना नहीं करूंगा। सेफ बीसी के साथ जाना चाहते हो तो गार्डनर के साथ जा सकते हो, बिल्कुल भी मना नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। अब अगर मान लो पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है तब मेरी टीम में क्या चेंजेस होंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब थोड़ी दिक्कत ये है कि आप टीम बनाने में डिफिकल्टी आएगी। अब आपके लिए ये सादिया इकबाल भी इंपॉर्टेंट है, हेली भी इंपॉर्टेंट है। कैप्टन की अगर बात करें तो कैप्टन आप गार्डनर बनानी पड़ेगी, लेकिन वो टीम में से क्या है पावर प्ले में उतने खास प्लेयर है नहीं, विकेट भी जाएंगे तो मेगन शूट को बनाए कैसे, तो दिक्कत ही दिक्कत है उस कंडीशन में। बट फिर भी मैं आपको मैं अपनी टीम दिखा देता हूँ। देखिए अगर ये टीम पहले बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलिया की टीम तो गार्डनर से बढ़िया कप्तान तो कोई नहीं होगी, ये तो कंफर्म है। वीसी की बात करें तो वीसी उस कंडीशन में मैं मेगन शूट के साथ जाऊंगा, आप चाहो तो नीदा दार के साथ भी जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, और बेहतरीन वीसी होगी इवन नीदा दार, ठीक है। मैं कंफ्यूज हूँ वीसी के अंदर, यहाँ पे मैं कंफ्यूज हो जाऊंगा किसके साथ जाए, क्योंकि देखिए चार ओवर ये भी करेगी, चार ओवर वो भी करेगी, और निदा दार जब पहले बॉलिंग करती है ना तो most of the time wicket लेके जाती है, और साथ ही साथ चार ओवर के साथ बैटिंग में भी वो पॉइंट देगी। तो आप वीसी किसी के भी साथ जा सकते हो जो आपको बेहतर ऑप्शन लगे। उसके अलावा जो मेरी टीम में चेंज होगा ना वो ये कि मैं अब जो है ओमीमा सोहेल को ड्रॉप करूंगा और सादिया इकबाल को लूँगा। और ये मैं मतलब वो कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस नहीं आने वाली चीज़, वो वाला सीन हो जाता है। अब अब थोड़ा सा रिस्की मैच हो जाएगा, तो आप उस कंडीशन में तो बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट करना। टीम हालांकि मेरी यही रहेगी, कैप्टन मेरी ये है। वीसी देखिए अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको सेफ प्ले करना है वीसी के गेम में तो आप लोग मेगन शूट के साथ जा सकते हो, थोड़ा सा रिस्क लेना है, थोड़ा सा ही, ज़्यादा नहीं, तो आप नीदा दार के साथ जा सकते हो। और अगर आपको मतलब बैटिंग से उम्मीद है कि भाई एलिसा एली या बैटमूनी कर देगी अच्छा परफॉर्म, तो इनके साथ भी जा सकते हो। आप मेरे से पूछो कि मेरी वीसी कौन है, तो मैं निदा दार के साथ जाऊंगा। तो ये मेरी टीम बन जाएगी बैटिंग अगर करती है ऑस्ट्रेलिया तब। और बाकी जो भी मेरी टीम में चेंजेस होंगे वो डेफिनेटली मैं शेयर कर दूंगा Telegram Channel पे, तो आप ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। और इन्वेस्टमेंट कम करना। फिलहाल यही था इस वीडियो में। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।